स्वागत है दोस्तों वेलकम बैक आप लोग का स्वागत है एक और सांदार से दिन में तो आज के दिन हम लोग एक आसम खतरनाक बैटल देखेंगे बबी थॉमस दा ट्रेन और साइरन हेड के बीच में देखते हैं इन दोनों में से कौन जीतता है तो चाला फाटा फट से इस सांदार एनिमेशन को स्टार्ट करते हैं चलो दोस्तों ये रहा वो सांदार एनिमेशन हम लोग इसे मस्त इंजोई करते हैं तो टोटल तीन बंदे हैं वो लोग किसी पत्थर के पास गए हैं तो एक बंदे ने चाकू निकाला और खरोच मारा आएं यहाँ पे साइरन हेड कैसे आ गया दोस्तों ये उसे बुलाने का कोई एडवांज टेकनलोजी होगा ओके तो तीन बंदे मस्त चिला के वहां से भाग रहे हैं एक सेकंड दोनों लड़के मर गए और लड़की भाग गई ये भेदभाव क्यूं हम लड़के हैं हमारे साथ ऐसा ही होता है ओके दोस्तों तो दोनों लड़के को साइरन हेड ने उठा लिया है और लड़की वहां से भाग गई क्योंकि लड़की को उसने वक्ष दिया पता नहीं क्यूं ओके तो वो किसी ट्रेन के टनल के पास आ चुका है सायद वो बुलाना चाहता है किसी को सायद वो थॉमस दे ट्रेन को बुलाना चाहता है आये अबे ओ यो ताली बचाओ थॉमस दे ट्रेन यहां पे आ चुका है ओके सायद हेड आये यह यह क्या था सायद हेड ने अपना खाना ऐसे फेक दिया लो भाई तुम खा लो ओके तो मेरे ख्याल से अब बैटल सुरूने वाला है दस्तो जल्दी से नीचे कमेंट में बताओ तुम्हें क्या लगता है कौन जीतेगा यो ये तो काफी भायंकर और बराबर का बैटल है ये क्या थामस दे ट्रेन का थोड़ा सा खून निकल चुका है ये अपने नाखुन से मरेगा क्या लगता है यार कौन जीतेगा मेरे ख्याल से थामस जीतेगा ओके थोमस क्या लो गुर रा रहा है लेकिन वस मरा रहा है ये क्या था थोमस ने साइरन हेड के हाथ को खा लिया फिर से देखते हैं ये कितना घिनोना था पर अच्छा लगा देखने में थोमस मेरे ख्याल से जीत रहा है आए अबे इसका पैर भी कट गया फोमस जीत गया दोस्तों मेरे ख्याल से ओके इसका हाथ गया पैर गया बेचारा नल्ला अरे अरे इसके हाथ पैर वापस से उग चुके है यो तब तो मेरे ख्याल से साइरन हेड चीतने वाला है मैं बहुत एक्साइटेड हूं थोमस का काफी सारा खून बैचुका है माई गोड साइरन हिट का पूरा मुंडी ऐसे थोमस ने खा लिया गजब गजब थोमस मेरे दोस्त वैसे थोमस मेरा दोस्त नहीं है वो फ्लो फ्लो में मैंने बोल दिया सॉरी ओके मेरे ख्याल से दोस्तो थॉमस इस बैटल को जीत चुका है दोस्तो वो बैटल तो खतम हो गया चलो हम लोग फाटाफट से एक और सांधार बैटल देखते हैं वो भी ट्रेन इटर और थॉमस दे ट्रेन के बीच में ओके तो वापस से तीन बंदे हैं लेकिन तीनो लड़के हैं इस बार ओके तो वो लोग कहीं पर जा रहे हैं यो ये तो सायद मेट्रो स्टेसन है क्या सायद वाई है आई ये तो काफी ज़्यादा एब्देंड इस्टेसन है हाई ऐसे इस्टेसन में कौनी जाता है वैसे ये तीनों मेंटल जातो रहे हैं ओके तो काफी ज्यादा मकडी का जाला है बहुत पुराना इस टेसान है मेरे ख्याल से अब ये तेरा हिम्मत कैसे कर रहा है नीचे जाने का ये देखो दोस्तों मेरे ख्याल से ट्रेनीटर यहीं पर मिलेगा मैं तुम्हें बता देना चाहता हूँ ट्रेनीटर भी एक खतरनाक सा मॉन्स्टर ही है ओके तो वो तीनों लोग नीचे आ चुके है ट्रेनीटर मेरे दोस्त कहाँ पर वरो तुम चलो तो ये सब सायद उसी को खोज रहे है कफी ज़्यादा अंधेरा भी है नीचे ओके तो अभी तक तो हमें कोई भी मॉन्स्टर नहीं मिला है लेकिन बहुत जल्द दोस्तों इंतिजार करते रहो ट्रेनीटर मिलने वाला है मेरे ख्याल से ट्रेनीटर ही होगा यहाँ पर कुछ आवाज तो आ रही है वैग्राउंड से ओके यह क्या है अब यह तो एक नॉर्मल सा पुराना ट्रेन है तत जल्दी से ट्रेनीटर को खोजो यह कौन सा आदी मानव के जमाने का सिक्रेट लेंगवज है क्या ही वोलूम है ओके तो एक बंदा इस सायद पुराने ट्रेन के अंदर आ चुका है भाई तू तो बहुत हिम्मती है एक अकेला बंदा आया है यह पक्का मरने वाला है यह सबसे पहले मरेगा येस येस मैंने अंदाचा लगा लिया है दोस्तों ये ट्रेनीटर है देखा मेरे बिग ब्रेन का नतीजा यो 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 ट्रेनीटर वहाँ पे आ रहा है ये बंदा मरने वाला है हाई सहाब ये देखो दोस्तों इसे ट्रेनीटर कहते हैं इसके कितने सारे आँख हैं एक खतरनाक सा मुह भी है पागल की तरह जब तरह को चिलाना ही था तब वहाँ पे गया क्यों मूर्ख नहीं मूरख ऐसे ज़्यादा सी रएगा प्रनाउंस ये सन भाई जब इसे भागना था तब गया क्यों इसका नाम ट्रेनीटर है इसका मतलब ये ट्रेन को खाता है हाँ हाँ अराम से उसे चवालो कहीं अटक न जाए मैंने वोला था न दोस्तों देखा मेरे बिग ब्रेन का नतीज़ा मैं प्रेडिक्ट कर लेता हूँ वो बंदा सबसे पहले मरा दो बंदे और वचे हैं ये दोनों भी चिला रहे हैं आएं ये पहला वाला बंदा हस रहा है की रो रहा है हस दे चेरियां दा मतलब यह नहीं दा कि अनुकर को तकलीफ नहीं हों देखा जाएद हस्ती भाग रहा था वो यह यह मैं कितना घिनोना मौत था एक बंदा और बचा है बहुत जल्द दोस्तों ये भी मर जाएगा यह तालीफ जाओ थॉमस दट्रेन आचुका है अब दोस्तों जगडा होगा कि ये वाला सिकार कौन खाएगा ओके तो थॉमस नहीं सिकार को खा लिया तो फिर से बैटल होने वाला है तुमें क्या लगता है इन दोनों में कौन जीतेगा जल्दी से बताओ यह क्या था फिर से देखते है थॉमस ने ट्रेन इटर के हाथ को काट दिया यह बैटल तो मस्त होते जा रहा है अबे ट्रेन इटर ने थॉमस के हाथ को खा लिया यह क्या हो रहा आए आए नाई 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 सिट सिट भाई साब मुझे विश्वास नहीं हो रहा मुझे जरा भी उमीद नहीं था कि ट्रेन इटर जीतेगा पर अपना वेचारा थॉमस मर चुका है यार ये ये ट्रेन इटर बहुत ही खतरनाक है चलो दोस्तो हम लोग फटा फट से थॉमस दे ट्रेन की एक और सांदार एनिमेशन को देखते हैं यहाँ पर टोटाल पांच बंदे हैं वो लोग साया थॉमस की खोज में जा रहे होंगे यो सामने के तरफ एक गुफा है ये कौन सा सिग्रेट लेंगवेज था उड़ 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 सोरी ओके तो ये लोग बैरिकेटिंग को इगनोर करके मस्त आगे जा रहे हैं बैरिकेटिंग किसी लिए होता है इगनोर करने के लिए ही तो चलो दोस्तों वो पांच बंदे यहाँ पे आ चुके हैं वो लोग इधर उधर ऐसे देख रहे हैं थॉमस तो मुझे आसपास कहीं भी नहीं दिख रहा है अबे यह कौन सा चीख था ऐसा कौन सा चीख है अग्दम ऐसे चिलाया चाता है इसका चीख फिर से सुनते हैं और चिंदी चीख था काफी सारे चमगादड वहां से जा रहे हैं ओके यह कौन सा सीक्रेट लेंगवेज है उस बंदे ने सीक्रेट लेंगवेज में कहा अंदर के तरफ बहुत चमगादड हैं ओके तो लाइट फ्लिकर कर रही है यू यह तो नॉर्मल थॉमस दे ट्रेन है ओके तो साइद यह इविल थॉमस दे ट्रेन में कनवर्ट होने वाला है यह सब उसकी उपर चड़ाई करेंगे साइद एज एक्सपेक्टेड इनको तो ऐसे पंगे मोल लेने की आदत हो चुकी है ओके तो यह पाचों बंदे टाइम पास करने आए है जैसे मैं अपनी लाइफ के साथ टाइम पास कर रहा तो दोस्तों थॉमस दे ट्रेन अब साइद इविल होने वाला है यह वाज कैसा था मेरे ख् चुका है यू यह यह देखने में बहुत आसम लग रहा है कि यह पांचों की हवा निकल चुकी है कि यह पांचों मरने वाले हैं अब्वियस बात है कि बस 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 भाई कितना ते चिल लाया आप पूरा गाना बना दिया ओके तो इसके दोस्त लोग मस्त पत्थर मार रहे हैं कितना गंदा तरह से मरा वेचा रहा सब मरने वाले हैं सब मरने वाले हैं बहुत सही कितना गंदा टेस्ट आ रहा होगा वैसे एक सेकंड मेरे को कैसे पता गंदा टेस्ट आ रहा है कि अच्छा ओके तो दो बंदे अपनी जान बचा के उस गुपा से बाहर निकल चुके है वैसे मेरे को लगता नहीं है ये दोनों भी बचेंगे एक और मर गया दोस्तों ये भी मरने ही वाली है बहुत जल्द ओके ओके कितना दूर जाओगी मेडम चलो तो ये भी मरने वाली है ओके ओके यार इतना जादा दूर तक दोडने का क्या फायदा हुआ अखिर मरना तो था ही चलो दोस्तों तो मेरे ख्याल से तुम्हें थामस के ये सारे एनिमेशन काफी पसंद आये होंगे तब फटा फट से लाइक कर दो आज के लिए बस इतना तब तक के लिए पीस